तैयार हो जाइए to unleash yourself. Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store.
Azamgarh और रामपुर लोकसभा उपचुनाव में समाजवादी पार्टी को मिली करारी हार के बाद समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष अखिलेश यादव को लेकर कई तरह से सवाल उठने लगे हैं। इस बीच समाजवादी पार्टी के सहयोगी और सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओमप्रकाश राजभर इस हार से काफी हताश हैं। उन्होंने सपा बसपा दोनों को नसीहत दी है। सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओमप्रकाश राजभर ने समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष पर जमकर निशाना साधा और कहा कि वे मुलायम सिंह यादव की कृपा से मुख्यमंत्री बने। उनके नेतृत्व में जितने भी चुनाव हुए वे सब हार गए, चाहे 2014 हो, 2017, 2019, 2022 हो या एमएलसी का चुनाव हो। अखिलेश यादव को बाप की विरासत मिली है, उन्होंने धरातल पर कोई काम नहीं किया है। समाजवादी पार्टी अपने पैर पर कुल्हाड़ी मार रही है। जिस पार्टी का मुखिया चुनाव प्रचार में न जाए वो पार्टी क्या चुनाव लड़ेगी। अखिलेश यादव को एसी कमरों से बाहर निकलकर चलना चाहिए। ओमप्रकाश राजभर ने कहा कि चुनाव का बिगुल बज जाएगा और नामांकन के अंतिम दिन पर्चा भरवा के चुनाव जीत जाएंगे तो ये संभव नहीं है। वहीं ओमप्रकाश राजभर ने यह भी कहा कि अगर अखिलेश और मायावती दलितों का, पिछड़ों का हित चाहते हैं तो दोनों मिलकर चुनाव लड़ना चाहिए, नहीं तो BJP 80 की 80 सीट भी जीत जाएगी। उन्होंने आगे कहा कि आजमगढ़ का नतीजा सारी कहानी कह रहा है। सपा बसपा साथ होते तो भाजपा नहीं जीतती। मायावती जी भी दलित, पिछड़ों, वंचितों के हित की बात करती है। अखिलेश जी भी वही बात कर रहे हैं, तो अलग-अलग क्यों लड़ रहे हैं? आप समाज को धोखा क्यों दे रहे हैं या उन्हें गुलाम या बेवकूफ क्यों समझ रहे हैं? उन्होंने कहा कि अब लोग दोनों को सबक सिखा रहे हैं।
तैयार हो जाइए to unleash yourself. Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store.